सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है टाजेंद्र और मैं आपके लिए आ गया एक और नए trading strategy लेकर के। यहाँ पर ये जो trading strategy होने वाला है काफी बेहतरीन trading strategy है, क्योंकि यहाँ पर मैंने जीरो लेगिंग indicator को यूज करने के लिए कोशिश की आप सभी के लिए, जैसे कि पिवट हो गया, Volume हो गया, लेकिन हाँ Volume ये नॉर्मल Volume नहीं है, दूसरा Volume है। और उसके साथ ही यहाँ पर मैंने यूज किया आरएसआई को। यहाँ पर तीनों indicator को मर्ज करके एक बेहतरीन से स्ट्रेटेजी बनाया आप सभी के लिए। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए, क्योंकि यहाँ पर अगर इसमें आप जो है मास्टर बन गए तो यहाँ आपका आपका फायदा और मार्केट से पैसा निकालने की जो कला है वो आप बेहतरीन से बेहतरीन कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए।
तो दोस्तों यहाँ पे ये जो trading strategy है इसमें मैंने बेसिकली तीन indicator को यूज़ किया है। एक तो है यहाँ पे पिवोट जो है, पिवोट इजी है आपको लाना, यहाँ पे पिवोट सर्च कीजिए आ जाएगा पिवोट, ठीक है। सेकेंड है अपना का आर एस आई, कोई भी आर एस आई ले सकते हैं, मैंने अपना खुद का कस्टम आर एस आई लिया जो कि मैंने chatgpt से बनाया हुआ था। और सेकेंड है अपना रेड एक्स, रेड के एक्स, सॉरी रेड के एवर एक्स, ठीक है। तो ये वाला indicator बेसिकली मुझे इसी indicator को बताना था आपको। इसमें मैंने क्या सेटिंग किया उसको मैं बाद में बताऊंगा, पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि ये वर्क कैसे करता है। देखिए मैंने यहाँ पे ना काफ़ी सारे एक, इस यहाँ पे मार्केट में पोजीशन बनाकर लिया हुआ था। अब जैसे कि मार्केट में आपको एंट्री लेना है तो आपको एक बेस्ट एंट्री पोजीशन बनाकर चलना रहता है, ठीक है। जैसे कि मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ है, ओपनिंग के साथ में काफ़ी अच्छा अपने को Volume देखने को मिला है, ठीक है। आप देख सकते हैं इस indicator में, ठीक है, मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको यहाँ पे इसको छोटा कर लेता हूँ, हटा लेता हूँ डायरेक्टली, ठीक है। तो अब देखिए मार्केट में इस जोन के पास में अपने को काफ़ी अच्छा यहाँ पर डाउन ट्रेंड देखने के लिए मिल रहा है। ओपनिंग के साथ में आपको काफ़ी अच्छा Volume देखने को मिल रहा है इस indicator में, क्योंकि ये जो indicator आपको Volume शो करता है प्राइस के साथ में, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये मार्केट ना ये डाउन ट्रेंड शो कर रहा है। अगर मैं इसको छोटा करूं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रेड लाइन दिखा रहा है क्रॉस ओवर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट कैंडल में पास में मार्केट ओपनिंग के साथ में क्रॉस ओवर को कंफर्म हो गया था, मार्केट में अपन एंट्री ले सकते थे और नेक्स्ट सपोर्ट लाइन तक अपन जो मार्केट में पोजीशन बनाकर रख सकते थे, ठीक है। जैसे कि अगर आपको नहीं आता है तो यहाँ पर पिवट को ऑन कर लीजिए नॉर्मली। यहाँ पे आपको एक तो इसी जोन के बाद में आपको जो है नेक्स्ट इस जोन तक आपको प्रॉफिट देखने को मिलता है मार्केट में। और यहाँ पर प्रीवियस डे का पिवोट को भी आप ध्यान में रखिए, जैसे कि प्रीवियस डे का पिवोट यहाँ पे ये वाला हो गया, ये अपने को एक बेहतरीन लेवल निकाल कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस जोन तक के पास में अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ तक अपने को प्रॉफिट आराम से मिलता है अगर आप पोजीशन बनाकर रखते तो। ठीक वैसे ही मार्केट यहाँ पे अप जा रहा था, अप ट्रेंड में था, तो पिवोट को यहाँ पर ब्रेक दिया है और पिवोट को ब्रेक देने के बाद में यहाँ पर देखिए ये indicator जो पहले से ही Volume हाई Volume शो कर रहा है कि मार्केट अप ट्रेंड में है, तो अपन ना किसी भी जोन में अगर यहाँ पर 75 जोन को यहाँ पर ब्रेक देता है, अप ट्रेंड में है वो भी, ठीक है, जैसे कि इस कैंडल के बाद में देखिए यहाँ पे ये वाला जो कैंडल था यहाँ पे अप ट्रेंड शो कर रहा है, यहाँ पर वॉल्यूम भी काफी ज्यादा हाई था, यहाँ पर 50 और 75 ये जो हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ किया हुआ मैंने उसको यहाँ पर ब्रेक दे रहा था, तो यहाँ पे अपन जेन्युइन एंट्री ले सकते हैं, तो मार्केट में पोजीशन बना कर रखते हैं तो अपने को बेहतरीन यहाँ पर जो है प्रॉफिट निकाल कर देता। अगर हम पिवोट के यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ पर पिवोट लाइन को ध्यान में रखते हैं तो इस जोन तक अपन पोजीशन बनाकर रख सकते थे, ठीक है, 245 तक, तो यहाँ पर अपने को बेहतरीन प्रॉफिट देखने को मिलता। अगर मैं थोड़ा और बैक आ जाता हूँ तो यहाँ पर मैंने एंट्री लिया हुआ था इस जोन के पास में इसी स्ट्रेटेजी के साथ में, ठीक है। यहाँ पे मैं पिवोट को पहले ऑफ कर देता हूँ ताकि आपको ज़्यादा कचरा ना लगे, ठीक है। देखिए मार्केट ने यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक किया है, ठीक है, और यहाँ पे मैं नेक्स्ट कैंडल में एंट्री लेता हूँ तो यहाँ पर इसका वॉल्यूम चेक कीजिए, इसके साथ में यहाँ पर ना 70 यानी कि 50 प्लस को यहाँ पर ब्रेक दिया हुआ है, ठीक है। इसका देख सकते हैं आप लाइन को 50 को ब्रेक दिया हुआ है। indicator अपने को डाउन ट्रेंड शो कर रहा है। अगर मैं आरएसआई की बात करूं, आरएसआई अपने को यहाँ पे भी डाउन ट्रेंड शो कर रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं मार्केट के आरएसआई ब्रेक देने के साथ यहाँ पर आरएसआई डाउन ट्रेंड शो कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे नेक्स्ट सपोर्ट लाइन या फिर अपन बोल सकते हैं पिवोट को ध्यान में रखते हुए पोजीशन बना कर रखते हैं तो आपको बेहतरीन प्रॉफिट देखने को मिलता है यहाँ पे। तो ऐसे ही ये जो स्ट्रेटेजी वर्क करता है, यहाँ पे जेन्युइन ब्रेकआउट जगह में आप एंट्री लेना है और जेन्युइन जगह में आपको मार्केट से एग्जिट लेना है। जैसे कि यहाँ पे मार्केट एक स्ट्रक्चर को ब्रेक किया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस स्ट्रक्चर ब्रेक किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए आरएसआई क्या बता रहा है, आरएसआई भी अपने को अप ट्रेंड शो कर रहा है और ये जो Volume indicator है अपने को 75 प्लस में, मतलब यहाँ पे एक जेन्युइन ब्रेकआउट मिला है। यहाँ पे आप यहाँ पे एंट्री ले सकते थे और यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पर रेसिस्टेंस जोन या फिर यहाँ पे इसका जो है की लेवल अपन जो मार्केट लास्ट टाइम अप में गया था स्विंग में, वहां पे अपने को यहाँ पर अगर ड्रॉ करते हैं तो इस जोन के पास में अपन प्रॉफिट बुक कर सकते थे। ज्यादा नहीं, आपको यहाँ पर अराउंड अराउंड हो सकता है फिर ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फोर तक का प्रॉफिट देखने को मिले। यहाँ पे 24 तक का प्रॉफिट देखने को मिला है। और देख सकते हैं यहाँ पर इसका ना ये जो वॉल्यूम सेकंड कैंडल है ये भी अपने को ना इस जोन के पास में देख सकते हैं। यहाँ पे ये वाला जो इसको देखिए ऊपर में यहाँ पे अगर मैं ड्रॉ करता हूँ यहाँ पे देखिए इस कैंडल के पास में, तो देखिए यहाँ पे हालांकि कैंडल वीक है लेकिन यहाँ पे इसका वॉल्यूम जो है ना देखिए ये 50 प्लस में है, आपको दिखाई दे रहा होगा ये 50 प्लस में है यहाँ पे। तो इस चीज़ों को आप ध्यान में रख सकते हैं कि मार्केट में बेहतरीन एंट्री के लिए वॉल्यूम को ट्रेडर जो है वो छुपा नहीं सकते, इसलिए वॉल्यूम कहीं छुपता नहीं। हालांकि कैंडल वीक था लेकिन मार्केट में एंट्री का पोजीशन वहां पे था। तो ऐसे ही इसको यूज करना है ये जो indicator है। अब इस indicator में मैंने चेंजेस क्या किया, देखो मैं बेसिकली पिवोट की बात नहीं करूंगा, ना ही आरएसआई की बात करूंगा, वो तो जनरल आपको एज डिफॉल्ट वैसे ही रखना है। यहाँ पर रेड के एवरेक्स का जो है यहाँ पे मैंने स्टाइल को देखी, यहाँ पर सभी ऊपर का तीन ऑफ है और यहाँ पे जो जो ये लाइन जो है मैं वन अपॉन फोर, टू का, थ्री का और फिर फोर फाइव अपॉन फोर का, यहाँ पर माइनस फिफ्टी है, ट्वेंटी फाइव है, फिफ्टी है, सेवेंटी फाइव है और ये हंड्रेड है, ठीक है। तो यहाँ पे इन चीज़ों को आप ध्यान में रखिए, इसको एज इट इज वैसे ही जैसे रखिए जैसे मैंने रखा है। इनपुट सेक्शन में देखिए यहाँ पर इसको लेंथ को मैंने टेन किया हुआ है, यहाँ पे वी एम ए रखा हुआ है, स्मूथ को टू रखा हुआ है, ठीक है। और बाकी जो है आप देख सकते हैं मैंने जैसे रखा है वैसे रखिए। और एक बार बैक प्रैक्टिस करना, काफ़ी अच्छा ट्रेड करना, कम से कम आप यहाँ पर 25 बैक प्रैक्टिस ट्रेड या फिर लाइव मार्केट में टेस्ट करना इस indicator स्ट्रेटेजी को, उसके बाद यूज़ करोगे। मैंने बताया कि यहाँ पे ये जो indicator है इसको मैंने क्लोज कर देता हूँ पहले तो, और इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको एक बार और अच्छे से समझ आ जाए, क्योंकि वीडियो को आप एंड तक देखिए यार। देखो ये ना माइनस फिफ्टी जब आता है तो मार्केट कहीं ना कहीं अप ट्रेंड शो करता है, और प्लस फिफ्टी जब होता है और वहाँ पर रेड लाइन जब शो होता है तो मार्केट डाउन ट्रेंड में आता है। इस बात को आप गौर करके रखिए ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक है। मतलब जैसे कि यहाँ पर मार्केट जो है फिफ्टी माइनस फिफ्टी में आया है, जैसे कि यहाँ पर रेड जो ब्लू लाइन रेड है माइनस फिफ्टी में है और ये फिफ्टी है, प्लस फिफ्टी है और फिर फिफ्टी बोल सकते हो, यहाँ पर ये सेवेंटी फाइव में है। और जब जब मार्केट माइनस फिफ्टी में आता है तब तब मार्केट में आपको वापस से रिवर्सल देखने को मिलता है। और जब जब एक परफेक्ट टाइम में मार्केट जो है इस स्ट्रक्चर को ब्रेक देता है, मतलब फिफ्टी को ब्रेक देता है, तब तब मार्केट जो है वो डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है। इस बात को गौर कीजिएगा तो आपको ना एक बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर आपको समझ नहीं आया तो मैं आपके लिए एक और वीडियो बता दूंगा, बस आप कमेंट कीजिए कि केवल और केवल इसी indicator के बारे में मुझे बताने के लिए, मतलब रेड के एवरेक्स का, ठीक है।
So I hope you guys आप लोगों को हमारा ये जो इन्फॉर्मेशन है पसंद आया। अगर इन्फॉर्मेशन बता सो I hope you guys आप लोगों को हमारा ये जो वीडियो पसंद आया होगा, ये इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा, ये trading strategy पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो स्ट्रेटेजी या फिर trading strategy लेकर आता रहूंगा। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।